जय हिंद प्यारे बच्चों। विद्यार्थियों, पिछले सत्र में हमने सुमित्रानंदन पंत जी की एक कविता भारतमाता का अध्ययन किया था। इसी अध्याय में अध्याय संख्या 11 के अंतर्गत हम उनकी एक अन्य कविता धरती कितना देती है, इस कविता का अध्ययन करेंगे। शुरू करते हैं आज की ये डॉक्यूमेंट्री। कविता है उनकी अहा!धरती कितना देती है। आह धरती कितना देती है, मैंने छुटपन में छिपकर पैसे बोए थे, सोचा था पैसों के प्यारे पेड़ उगेंगे, रुपयों की कलदार मधुर फसल खनकेगी और फूल फल कर मैं मोटा सेठ बनूंगा। तो विद्यार्थियों, कवि अपने बचपन की घटना का जिक्र करते हुए कहते हैं कि धरती है वो हमें कितना कुछ देती है, लेकिन मैंने इस बात को कभी समझा ही नहीं था। छुटपन में, अर्थात जब मैं छोटा था तो मैंने अपने परिवार से, घर वालों से छिप करके कुछ पैसे बो दिए थे। जैसे हम पेड़ पौधों के बीजों को बोते हैं, फसलें बोते हैं खेत में, वैसे ही कवि ने पैसे बो दिए थे और उन्होंने ये सोचा था कि इन पैसों से बड़े सुंदर पेड़ उगेंगे, प्यारे प्यारे पेड़, पैसों के पेड़ उग आएंगे। रुपयों की कलदार मधुर फसलें खनकेगी। कि रुपयों के कलदार, कलदार होता है विद्यार्थियों, वैसे तो चांदी के सिक्के को कलदार कहा जाता है, लेकिन वर्तमान में जो सिक्के प्रचलन में हैं उसी को कलदार के रूप में यहाँ लिखा है कि कलदार अर्थात रुपये लगेंगे पेड़ों के ऊपर, सिक्के लगेंगे उन पैसों के पेड़ों पर और उनकी बड़ी मधुर खनक होगी उस फसल की। और जब वो बहुत से पैसे, बहुत से पेड़ उगाएंगे तो मैं फल फूल कर बहुत बड़ा सेठ बन जाऊंगा, मेरे पास बहुत से रुपये हो जाएंगे। लेकिन विद्यार्थियों, ऐसा कुछ भी नहीं हो पाया, कोई रुपये नहीं उगे। आगे कवि लिखता है, पर बंजर धरती में एक न अंकुर फूटा, बंध्या मिट्टी ने न एक भी पैसा उगला, सपने जाने कहाँ मिटे, कब धूल हो गए, मैं हताश हो बाट जोहता रहा दिनों तक, बाल कल्पना के अपलक पावड़े बिछाकर, मैं अबोधता मैंने गलत बीज बोए थे, ममता को रोपा था, तृष्णा को सींचा था। कवि कहता है कि मैं ऐसे सपने देखता रहा और सोचता रहा कि मैं मोटा सेठ बन जाऊंगा, लेकिन बंध्या मिट्टी ने, बंध्या जो कुछ भी नहीं उगता है जिस मिट्टी के ऊपर, उस सर भूमि कहते हैं या बंजर भूमि जिसे कहते हैं, वो ऐसी मिट्टी थी, उसने एक भी पैसा नहीं उगला, अर्थात पैसों का एक भी पेड़ नहीं उग पाया। सपने जाने कहाँ मिटे, कब धूल हो गए, मेरे सपने हैं वो जाने कब चले गए, धूल हो गए, अर्थात मेरे सारे सपने समाप्त हो गए। मैं निराश हो गया, राह देखता रहा बहुत दिनों तक कि पैसों के पेड़ उगेंगे। बाल पलक कल्पना के पलक पावड़े बिछाकर, और मेरा बाल मन है वो पलक पावड़े बिछाकर, अर्थात जैसे हम मेहमान का स्वागत करते हैं वैसे ही मैं उन पेड़ के रुपयों पैसों के पेड़ों के उगने का वैसे ही बाट जोता रहा, राह देखता रहा कि कब वो पेड़ उगें।
मैं अबोध था, मैंने गलत बीज बोए थे। कवि जब बड़ा हो गया, जब कविता लिखी तो उसे बात समझ में आ चुकी है कि मैं उस समय अबोध था, अर्थात मुझे इन बातों का कोई बोध नहीं था। मैंने गलत बीज बो दिए थे, मैंने ऐसे बीज बो दिए थे जो कभी उग नहीं सकते थे। मैंने अपने मन की ममता को रोपा था, अर्थात उस पैसों के रूप में मैंने अपने मन के लालच को ही वहाँ बो दिया था और तृष्णा को सींचा था। जो मेरे मन में धनवान बनने की जो प्यास थी, उस प्यास को ही मैंने जैसे सींचा था, तो इसके कारण कुछ भी नहीं उग पाया। विशेष है, कवि ने बचपन में पैसे बोकर उनके उगने की कल्पना की थी, इसके पीछे उसका धनवान बनने का विचार था। कवि बच्चा था और उसके, उसको ज्ञान न था कि रुपए उगकर पौधे नहीं बना करते। भाषा सरल साहित्यिक खड़ी बोली हिंदी है। अनुप्रास रूपक अलंकार का प्रयोग हुआ है। दूसरा पद्य है विद्यार्थियों, अर्धशती हहराती निकल गई तब से, कितने ही मधुर पतझर बीत गए अनजाने, ग्रीष्म तपे वर्षा फूली सर्दे मुस्काई, सीसी कर हेमंत कपे तरु झरे खिले वन, और जब फिर से गाढ़ी ऊदी लालसा लिए गहरे कजरारे बादल बरसे धरती पर। कवि कहता है कि वो बातें चली गई, वो बचपन की बातें थी और वो कब अर्धशती यानी पचास साल कब निकल गए मुझे पता ही नहीं चला। कितने ही मधुर पतझड़ बीते, कभी कितने मधु अर्थात बसंत ऋतु कितनी ही चली गई, कितने ही पतझड़ की ऋतुएं चली गई और कितने दिन अनजाने में ही बीत गए। गर्मियों में भयंकर गर्मी भी हुई लेकिन मुझे कुछ भी नहीं पता चला। वर्षा आई, शरद की, की ऋतु आई और सी सी कर हेमंत कपे अर्थात हेमंत ऋतु में अत्यंत हाड़ कंपा देने वाली सर्दी भी आई। तरु झरे, पेड़ों के पत्ते झर गए, वन पुनः से खिल गए, उन पर नए पत्ते आ गए, लेकिन मैं उन पुरानी बचपन की बातों को भूल गया। ओ अब फिर से गाड़ी ऊदी लालसा लिए गहरे कजरारे बादल बरसे धरती पर, और बड़ी लंबी आज लालसा लिए गहरे काजल के जैसे काले काले बादल है वो धरती पर बरसे हैं। मैंने कौतूहलवश आंगन के कोने की गीली तह में यूं ही उंगली से सहलाकर बीज सेम के दबा दिए मिट्टी के नीचे, भू के अंचल में मणि माणिक बांध दिए हों। लेखक कहता है, कवि कहता है कि जब कजरारे बादल, काले बादल धरती पर बरसे तो मैंने कौतूहलवश, कौतूहल के कारण आंगन के कोने में थोड़ी सी गीली मिट्टी को हाथ से कुरेद कर, सहला कर, कुरेद कर, उखाड़ कर कुछ सेम के बीज उस मिट्टी में दबा दिए और मैं ऐसा समझ रहा था कि जैसे मैंने धरती के आंचल में मणि माणिक जो है जवाहरात, हीरे, पन्ने इत्यादि रत्नों को मैंने बांध दिया है।
कवि ने वसंत, ग्रीष्म, शरद, वसंत आदि ऋतुओं का सुंदर चित्रण किया है। भाषा संस्कृत निष्ठ खड़ी बोली है। मानवीकरण, पुनरुक्ति, अनुप्रास, उपमा आदि अलंकारों का प्रयोग हुआ है और तुकांत छंद इसमें है। अतुकांत छंद है, माफ कीजिए, अतुकांत, जिसमें अंत में तुक नहीं मिलते हैं वो अतुकांत होता है। तो ये अतुकांत छंद का प्रयोग हुआ है। आगे कवि कहता है, मैं फिर भूल गया इस छोटी सी घटना को, और बात भी क्या थी याद जिसे रखता मन। किंतु एक दिन जब मैंने संध्या को आंगन में टहल रहा था, तब सहसा मैंने जो देखा उससे हर्ष विमूढ़ हो उठा मैं विस्मय से। कवि कहता है कि मैं इस बात को कि मैंने धरती के अंदर कुछ बीज बोए हैं, इस बात को मैं भूल गया। कोई विशेष याद रखने वाली ये कोई बात नहीं थी जो मैं याद रखता, इसलिए मैं इसे भूल गया। लेकिन एक दिन अचानक, सहसा अचानक मैंने देखा कि मैं अपने घर में बाहर टहल रहा हूँ और मैंने देखा तो मैं विस्मय, हर्ष विमूढ़, हर्ष के कारण, खुशी के कारण मैं एकदम बावला सा हो गया। अत्यंत खुशी मुझे हुई, विस्मय से मैं विस्मित हो गया, आश्चर्यचकित हो गया। क्या देखा विद्यार्थियों कवि ने? देखा आंगन के कोने में, कवि ने देखा कि आंगन के कोने में कई नवागत नए आने वाले छोटे छोटे छाता ताने खड़े हुए हैं। छाता कहूँ कि विजय पताकाएं जीवन की, या हथेलियां खोले थे नन्हे प्यारी। जो भी हो वे हरे हरे उल्लास से भरे, पंख मारकर उड़ने को उत्सुक लगते थे, डिंब तोड़कर निकले चिड़ियों के बच्चे से। कवि कहता है मैं आश्चर्यचकित हो गया कि मेरे उस आंगन में जहां मैंने वो बीज दबाए थे वहां पर कुछ नवागंतुक अर्थात कुछ छोटे छोटे पौधे अपना छाता ताने खड़े थे, अर्थात अपने छोटे कोमल पत्तों को तान करके बड़े सुंदर खड़े दिखाई दे रहे थे। उसको मैं छाता कहूँ या उनके जीवन जीने की विजय पताकाएं, विजय की ध्वजाएं उनकी मैं कहूँ कि वो छोटे छोटे जो पौधे थे वो किस तरह से वो बीज है वो धरती का सीना चीर करके और अपनी जिजीविषा को बनाए रखते हुए अपनी विजय की पताकाएं फैलाते हुए धरती से बाहर आ गए थे। वो उनकी हथेलियां भी उन्हें कह दूं शायद वो अपनी नन्ही प्यारी हथेलियों को ताने हुए खड़े थे। उन्हें कुछ भी कहा जा सकता है क्योंकि वो हरे हरे उल्लास से भरे हुए थे। और वो कवि कहता है ऐसे लग रहे थे जैसे कि अंडों को तोड़कर चिड़िया के बच्चे बाहर निकलकर अपने पंखों को फड़फड़ाकर उड़ने के लिए उत्सुक हों, ऐसे वे छोटे छोटे पौधे लग रहे थे। विशेष है विद्यार्थियों इसमें कि सेम के नए उगे पौधों का काव्य में चित्रण हुआ है। भाषा सरल, प्रवाहपूर्ण, विषयानुरूप है। पुनरुक्ति, प्रकाश, संदेह, उपमा अलंकारों का प्रयोग है और मुक्त छंद है जो कि अतुकांत छंद है। पैसे तो नहीं उगे किंतु सेम के बीज उगाए। कवि बताना चाहता है कि सही ढंग से प्रयत्न करने पर सफलता मिलती है, तो इसके माध्यम से कवि ने ये भी हमें बताना चाहा कि हम सही काम करेंगे तो उसका परिणाम भी हमें सही मिलेगा।
निर्निमेष क्षण भर उनको रहा देखते, सहसा मुझे स्मरण हो आया कुछ दिन पहले बीज सेम के रोपे थे मैंने आंगन में। तो कवि कहता है कि मैं निर्निमेष बिना पलकों को झपकाए, निर्निमेष बिना पलकों को झपकाए एक टक या टकटकी लगाकर क्षण भर के लिए उन नए पौधों को देखता रहा। तो फिर मुझे सहसा अचानक से मुझे याद आया कि मैंने कुछ दिन पहले ही यहाँ पर कुछ सेम के बीज रोप दिए थे और उन्हीं से बौने पौधों की यह पलटन मेरी आंखों के सम्मुख अब गर्व खड़ी गर्व से, और उन्हीं से ये छोटे छोटे पौधों की एक सेना मेरे सामने अब गर्व के साथ खड़ी हो गई है। नन्हे नाटे पैर पटकती बढ़ती जाती है, तब मैं उनको राह देखता धीरे धीरे। अनगिनत पत्तों से लद भर गई झाड़ियाँ, हरे भरे टंग गए कई मखमली चंदोवे। कवि कहता है कि वो बेल है वो धीरे धीरे आगे बढ़ने लगी। वो जैसे ऐसा लग रहा था कि एक कोई सेना है, वो अपने छोटे छोटे पैरों को आगे बढ़ाती हुई आगे जा रही है। और कवि कहता है कि मैंने देखा कि धीरे धीरे वो बेलें हैं अनगिनत पत्तों से लद गई और झाड़ियों के ऊपर वो बेलें चढ़ गई चारों तरफ, जैसे मखमली चंदोवे, मखमली ऊपर कालीन या चादर तन गई हो। बेलें फैल गई बल खा आंगन में, वो बेलें बल खाती हुई चारों तरफ आंगन में फैल गई हैं। और सहारा लेकर बाड़े की टट्टी का हरे हरे सो झरने फूट पड़े ऊपर से। और जो बाड़ा था उसके चारों तरफ जो बाड़ की हुई थी, बाड़ के लिए जो लकड़ियां और घास फूस लगाया गया था उसी के लिए टट्टी शब्द का प्रयोग किया गया, टाट या टट्टी उसे कहा गया है विद्यार्थियों। तो उस बाड़े की, उस बाड़ का सहारा लेकर के हरे हरे सो झरने फूट पड़े ऊपर की ओर। जैसे जैसे वो बेलें चढ़ रही थी तो ऐसा लग रहा था जैसे झरने फूट पड़े हैं, झरने चल रहे हैं। विशेष आया है इसमें, कवि ने सेम के बीज बोए थे, उस उत्पन्न बेलें आंगन में छा गई, इसका सुंदर चित्रण हुआ है। भाषा सरल सहज प्रवाहपूर्ण है, मानवीकरण रूपक अलंकारों का प्रयोग है और अतुकांत छंद है। पांचवा काव्यांश है विद्यार्थियों, मैं अवाक रह गया वंश कैसे बढ़ता है, छोटे तारों से छितरे फूलों के छींटे, झागों से लिपटे लहरी श्यामल लतरों पर सुंदर लगते थे मावस के हसमुख नभ से, चोटी के मोती से अंचल के बूटों से। ओ समय पर उनमें कितनी फलियां टूटी, कितनी सारी फलियां, कितनी प्यारी फलियां। तो कवि कहता है कि किस तरह से वंश की वृद्धि होती है। मैं अवाक उन बेलों को देखकर ये समझ गया, ये सोचता रहा कि इसी तरह से शायद वंश की वृद्धि होती है। वो छोटे छोटे तारों के जैसे चारों तरफ फैलने लगी, जैसे फूल खिलते हैं किसी घाटी में, वैसे वो चारों तरफ बेलें फैलने लगी, जैसे कहीं से झाग निकल रहे हो वैसे झागों के समान वो लहरों के समान श्यामल हरित हरे रंग की लताएं हैं चारों तरफ फैलने लगी। बहुत ही सुंदर वो लग रही थी, जैसे हसमुख नभ से कोई झरने गिर रहे हों। चोटी के मोती से, जैसे चोटी में मोती गूंथे गए हों, आंचल के बूटों से, आंचल में जैसे बेल बूटे सजाए जाते हैं, वैसे वो मेरे घर के अंदर बड़े शोभायमान हो रहे थे। बहुत सुंदर वो बेलें हैं, लताएं हैं, वो लग रही थी। और उनसे जब समय आया तो बहुत सी फलियां उनसे टूटी, बहुत सारी, कितनी सारी और बहुत प्यारी, बड़ी स्वादिष्ट फलियां उनसे हमें प्राप्त हुई। पतली चौड़ी कलियां, उफ कितनी उनकी क्या गिनती, लंबी लंबी अंगुलियों सी, नन्ही नन्ही तलवारों सी, पन्ने के प्यारे हारों सी, झूठ न समझे चंद्रकलाओं सी, नित बढ़ती सच्चे मोती की लड़ियों सी, ढेर ढेर खिल झुंड झुंड छिल मिलकर कचपचिया तारों सी। तो वो जो थी वो बड़ी सुंदर थी, कुछ पतली थी, कुछ मोटी थी, कुछ छोटी छोटी उंगलियों के समान, कुछ नन्ही नन्ही तलवारों के जैसी, जैसे पन्ना एक रत्न होता है, उस पन्ने के रत्न का हार बनाया जाए, उसके हार के जैसी थी। और पाठक हैं वो इसको झूठ न समझे। कवि कहता है कि मैं सच ये बात लिख रहा हूँ, ये सारी सच्ची बातें हैं, पाठक इसे झूठ न समझें। ये चंद्रकलाओं सी नित बढ़ती, जैसे चंद्रमा की कलाएं प्रत्येक दिन बढ़ती जाती हैं, वैसे ही ये बेलें भी लगातार और इन पर लगने वाली फलियां भी लगातार बढ़ती जा रही थी। जैसे सच्चे मोतियों का की लड़ी होती है, सुंदर हार होता है, वैसे ही ये ढेर के ढेर खिल रही थी, झुंड के झुंड मिलकर कचपचिया तारों जैसे तारे हैं वो टिमटिमाते हैं, वैसे ये उन बेलों के ऊपर इनकी फलियां टिमटिमा रही थी। विशेष है, कवि ने आंगन में सेम के बीज रोपे थे, उनसे उत्पन्न बेलें असंख्य फलियों से लद गई थी। फलियों का मार्मिक चित्रण किया गया है। अनुप्रास, उपमा तथा संदेह अलंकार, पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार भी है। तुकांत अतुकांत युक्त पद है। भाषा बोधगम्य है। साहित्यिक एवं प्रवाहपूर्ण खड़ी बोली है। आगे कवि लिखता है, आ कितनी फलियां टूटी जाड़ों भर खाई, सुबह शाम वे घर घर पकी, पड़ो पड़ोस पास के जाने अनजाने सब लोगों में बंटवाई, बंधु बांधवों मित्रों अभ्यागतों मंगतों ने जी भर दिन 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 रात दिन भर मोहल्ले भर ने खाई, कितनी सारी फलियां कितनी प्यारी फलियां। कवि लिखता है कि वो फलियां बहुत ज़्यादा थी, बहुत ही हमने सारी सर्दी उन फलियों को खाया, सुबह शाम उनकी सब्जी बनाई, आस पड़ोस के लोगों ने, सगे संबंधी रिश्तेदारों ने, जानने वाले अनजान लोगों में सब में उन फलियों को बांटा गया। बंधु बांधव, कुछ परिवार के लोगों, मित्रों में, अभागत आने वालों में, मंगतों में, सब लोगों में उन फलियों को बांटा गया और जी भरकर दिन रात पूरे मोहल्ले ने उन फलियों को खाया। वो कितनी प्यारी और कितनी सारी वो फलियां थी। उन फलियों को खाने का अपना ही एक आनंद था। सेम की बेलों पर लगने वाली फलियां असंख्य थी। कवि ने उन परिचितों तथा अन्य लोगों को मुक्त हस्त फलियां बांटी। इन पंक्तियों में कवि बताना चाहता है कि धरती माता अपनी संतान के लिए मुक्त मन से आवश्यक चीज़ें प्रदान करती हैं। भाषा सरल एवं प्रवाहपूर्ण है। अतुकांत छंद है। पुनरुक्ति प्रकाश अनुप्रास अलंकार है।
यह धरती कितना देती है, धरती माता कितना देती है अपने प्यारे पुत्रों को, नहीं समझ पाया मैं उसके महत्व को बचपन में। निज स्वार्थ लोभ बस पैसे बोकर रत्न प्रसविनी वसुधा अब समझ सका हूँ। इसमें सच्ची समता के दाने बोने हैं, इसमें मानवता समता के दाने बोने हैं, जिससे उगल सके फिर धूलि सुनहरे फसलें। मानवता के जीवन श्रम से हंसे दिशाएं, हम जैसा बोएंगे वैसा ही पाएंगे। कवि कहता है कि ये धरती हमें, धरती माता हमें कितना कुछ देती है अपने प्यारे पुत्रों को, अर्थात अपनी संतान को, हम लोगों को वो बहुत कुछ देती है। लेकिन मैं बचपन में इसके महत्व को नहीं समझ पाया था। मैंने लोभ के कारण, लालच के कारण पैसे बो दिए थे। लेकिन ये धरती माता है, ये तो रत्न प्रसविनी है, अर्थात रत्नों को देने वाली है, वो वसुधा है। उसे रत्न प्रसविनी क्यों कहा जाता है, मैं अब उसे समझा हूँ। उसे वसुधा क्यों कहा जाता है, उसका नाम वसुधा क्यों है, ये मैं अब समझा हूँ कि वो वसुओं को धारण करने वाली और अनाज और फल फूल जैसे रत्न देने वाली रत्न प्रसविनी है, इसीलिए इसे रत्न प्रसविनी और वसुधा कहा जाता है। इसमें सच्ची ममता के दाने हमें बोने हैं, प्रेम और त्याग तपस्या के दाने हमें बोने हैं, मानवता के बीज हमें बोने हैं। अगर हम मानवता के बीज बोएंगे, कवि कहता है इसी से ये जो धरती है, इसकी मिट्टी है, वो सुनहरी फसलें फिर से उगल सकेगी। मानवता के श्रम की दिशाएं हमें इसी से पता चलेगी। हम जैसा बीज बोएंगे वैसा ही हमें फल प्राप्त होगा। यही इस कविता का संदेश है विद्यार्थियों। इस कविता के माध्यम से कवि हमें लोभ लालच न करके सच्ची मेहनत करने की सलाह दे रहा है। तो विशेष है इनमें कि इन पंक्तियों में कवि ने सत्कर्म करने की प्रेरणा तथा संदेश दिया है। कवि कर्मवाद के सिद्धांत से प्रभावित दिखाई दे रहा है। भाषा बोधगम्य तथा साहित्यिक है। अनुप्रास तथा रूपक अलंकार है। अतुकांत मुक्त छंद का प्रयोग हुआ है। तो विद्यार्थियों, ये था हमारा अध्याय संख्या दस, माफ़ कीजिए अध्याय संख्या ग्यारह, जो इसके काव्यखंड में अंतिम अध्याय है। इसके बाद हम गद्य खंड को शुरू करेंगे। डॉक्यूमेंट्री अच्छी लगे तो आप इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें। मिलते हैं अगली वीडियो डॉक्यूमेंट्री में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।